तस्वीरें पहले देख लीजिए सहयोगी के माध्यम से कि यहाँ पर लगातार जो निर्माण कार्य है, शेड का या फिर ढलाई का, वो तमाम कार्य यहाँ पर चल रहा है। कहते हैं कि सनातन धर्म में हिंदू संस्कृति से जुड़ी हुई एक बहुत ही खूबसूरत पंक्ति है कि तूने जो कमाया है वो दूसरा ही खाएगा, खाली हाथ आया है और खाली हाथ ही जाएगा।
मैं सुबह सुबह डेली आते हैं आप गौशाला का सेवा हुआ करते हैं। तो मेरे पास रखा हुआ था पच्चीस हज़ार रुपया। हमने सोचे पच्चीस हज़ार क्या करेंगे, जाके गौशाला में दे देते हैं। तो गाय गाय का थोड़ा सेट उट चारा उरा कमी थी, इसलिए हमारा भी मन हुआ कि थोड़ा कुछ हम भी दें।
पच्चीस वर्षों से गौशाला बंद था और पूजा होता था, ऐसा नहीं नहीं होता था। लेकिन इस बार लोगों में कुछ अलग उल्लास है, क्योंकि यहाँ उनहत्तर गायें हैं, लगभग पंद्रह बच्चे हैं, तो उल्लास होना भी वाजिब।
नमस्कार, नेशन न्यूज़ देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कुमार हर्ष। देखिए, इस वक्त हम झाझा के श्री कृष्ण गौशाला में मौजूद है। तस्वीरें पहले देख लीजिए सहयोगी के माध्यम से कि यहाँ पर लगातार जो निर्माण कार्य है, शेड का या फिर ढलाई का, वो तमाम कार्य यहाँ पर चल रहा है। कहते हैं कि सनातन धर्म में हिंदू संस्कृति से जुड़ी हुई एक बहुत ही खूबसूरत पंक्ति है कि तूने जो कमाया है वो दूसरा ही खाएगा, खाली हाथ आया है और खाली हाथ ही जाएगा। तो ये शब्द, इसमें एक एक शब्द का अपना अपना एक अलग महत्व है और साफ तौर पर इस पंक्ति से ये प्रतीत होता है कि आप जब इस धरती पर आए थे तो आपके कर्म जो आपने किए हैं उसी को लोग याद रखते हैं आपके अंतिम क्षण तक। तो लोगों को अपना, अपने उस कर्म में कुछ ऐसी चीज़ें अवश्य जोड़नी चाहिए कि आपके ना रहने के बाद भी आपके उस कर्मों को, उन कर्मों को लोग यादगार बनाकर आदर्श स्वरूप मानते रहे। आज झाझा के श्री कृष्ण गौशाला में पच्चीस हजार रुपये सहयोग के रूप में जो वृद्धावस्था में लोग अपने कहीं ना कहीं स्वास्थ्य सेवा के लिए या फिर अपने ज़िंदगी गुजारने के लिए लोग इकट्ठा करके पाई पाई जमा करते हैं, तो झाझा के एक चटपटी बेचने वाले श्री कैलाश प्रसाद बर्नवाल ने, जो पिहर चौक के समीप विगत कई वर्षों से चटपटी बेचते आ रहे हैं, उन्होंने पच्चीस हजार रुपये का यहाँ पर जो सहयोग है वो दिया है। और उनसे जब हमने बातचीत की तो उन्होंने कहा कि वो प्रतिदिन यहाँ पर आकर सोनू बर्नवाल, सुनील बर्नवाल, टिल्लू बंका, श्रवण बर्नवाल, इन सभी लोगों के साथ एक टीम बनाकर सुबह गायों के लिए सानी लगाते हैं, तमाम गायों की सेवा करते हैं। और सुबह सुबह एक तरफ जो लोग मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं तो वहीं दूसरे ओर ये लोग सभी गौशाला में आकर सेवा करते हैं। देखिए तस्वीर देख लीजिए, ये तमाम गायें यहाँ पर रखी गई हैं और विभिन्न तरह की यहाँ पर गायें हैं। गौशाला एक वक्त जब यहाँ पर खंडहर हुआ करता था, आज वहीं दूसरी ओर ये गौशाला जो है पूरी तरह से जगमगा उठा है।
थानाध्यक्ष का इसमें भरपूर सहयोग है। तो वहीं दूसरी ओर यहाँ के स्थानीय लोग, खास करके सोनू बर्नवाल और उनकी जो टीम है, बबलू केसरी है वगैरह वगैरह बहुत सारे लोग हैं, सभी का नाम लेना उचित नहीं है क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनका यहाँ पर लगातार सहयोग मिलता आ रहा है। उन तमाम लोगों को हम नेशन न्यूज़ की ओर से आभार प्रकट करते हैं। साथ ही आपको बता दें कि हर वर्ष गोवर्धन पूजा, गोपाष्टमी पूजा जिसको बोलते हैं, बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। लेकिन गायों की यहाँ पर संख्या नहीं होने के कारण एक कहीं ना कहीं छोटा सा अभाव देखा जाता था। आज तमाम गायें यहाँ पर है, लगभग सत्तर से अस्सी गायें यहाँ पर है, कुछ लगभग पंद्रह बीस बच्चे भी है गायों के। तो इस बार जो ये पूजा होने वाली है वो बृहद पैमाने पर होने वाली है और बहुत ही हर्षोल्लास के साथ होने वाली है। तमाम लोगों से हमने बातचीत करने का प्रयास किया है और आज कैलाश प्रसाद बर्नवाल को यहाँ के लोगों ने सम्मानित भी किया है, क्योंकि करोड़ों की प्रॉपर्टी रखे हुए कुछ लोग अभी भी अपनी मुट्ठी बांध कर बैठे हुए हैं। समाज सेवा तो उसी को कहते हैं जो अपने आर्थिक आय के साथ साथ, ना कि व्यय, अपने आय के साथ साथ उस आय का कुछ हिस्सा अपने अंशदान के रूप में उस जगह को समर्पित करे जहाँ से लोगों की सद्भावना जुड़ी हुई है, जहाँ से लोगों की आस्था जुड़ी हुई है। तो बहरहाल खबरों में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे नेशन न्यूज़ को। नमस्कार। अच्छा, आज इस गौशाला में मतलब किस तरह से आपने इस जगह को इतना ज़्यादा पच्चीस हज़ार रुपये का जो अपने राशि गौशाला में सहयोग के रूप में दिया, कहाँ से प्रेरणा मिली और क्या सोचकर आपने दिया, क्या मन में आया?
मेरे मन में सुबह सुबह डेली आते हैं आप गौशाला का सेवा हुआ करते हैं। तो मेरे पास रखा हुआ था पच्चीस हज़ार रुपया। हमने सोचे पच्चीस हज़ार क्या करेंगे, जाके गौशाला में दे देते हैं। तो गाय गाय का थोड़ा सेट उट चारा उरा कमी थी, इसलिए हमारा भी मन हुआ कि थोड़ा कुछ हम भी दें।
चारा की कमी है।
क्या नाम है आपका?
कैलाश बर्नवाल
क्या करते हैं
क्या करते हैं?
चटपटी बेचते हैं।
सोनू जी, क्या क्या हुआ है आज और गोवर्धन पूजा को लेकर भी तैयारियां सुने चल रही है, क्या?
देखिए, आज हम लोग गौशाला में जो जीर्णोद्धार के लिए पच्चीस पच्चीस हजार रुपया एक व्यक्ति इकतीस हजार रुपया भी दिए, टोटल नौ लोग दिए, लेकिन नौ में एक खास लोग थे जो झाझा में पीहर चौक के पास विगत कई वर्षों से नमकीन एवं झालमुड़ी बेचते हैं।
हम्म।
उनकी दिल दरिया को देखकर हम लोगों ने आज एक जो है सम्मान समारोह रखा था। उनका नाम है श्री कैलाश प्रसाद बर्नवाल। उन्होंने अपने भविष्य के लिए पच्चीस हजार रुपया रखा था। उनको क्या हुआ, वो पच्चीस हजार रुपया लेकर आए और गौशाला में दे दिए, बोले इसको आप जीर्णोद्धार में या चारा में लगा दीजिए जहाँ लगाना हो।
हम्म।
हम लोग को देखकर बहुत खुशी हुई, इसीलिए आज एक उनका सम्मान समारोह रखे थे और सम्मान किए भी उनका, वो बहुत खुश भी हुए। हम झाझा वासियों से निवेदन करेंगे कि आप इससे भी कुछ सीख लें और गौशाला में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेकर इसका जीर्णोद्धार करें।
अच्छा, हर साल गोवर्धन पूजा होता है, मूर्ति यहाँ पर बैठता है, इस बार क्या कुछ विशेष, चूंकि इतनी इतनी गायें?
बीते 25 वर्षों से गौशाला बंद था और पूजा होता था, ऐसा नहीं नहीं होता था, लेकिन इस बार लोगों में कुछ अलग उल्लास है, क्योंकि यहाँ उनहत्तर गायें हैं, लगभग पंद्रह बच्चे हैं, तो उल्लास होना भी वाजिब है। इस बार धूमधाम से जो है गोपाष्टमी मनाया जाएगा।
क्या क्या हुआ है?
गौशाला में क्या क्या स्थिति है, क्या दिक्कत है, क्या मिला?
देखिए, गौशाला में तो सर्वप्रथम कहना चाहूँगा कि चारा की बहुत कमी है। अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी सेट का भी काम चल रहा है, लेकिन मतलब चारा की इतनी कमी है कि एक झालमुड़ी बेचने वाले कैलाश प्रसाद जी, वो पच्चीस हज़ार का सहयोग गौशाला में दिए हैं। और इनको देखते हुए मतलब दानवीरों को थोड़ा प्रेरणा लेना चाहिए और गौशाला में आके भरपूर सहयोग करना चाहिए।